हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम DD Singh है और आज इस कोडिंग की सीरीज में मैं आपको अगेन एक if else से रिलेटेड प्रोग्राम पढ़ाने जा रहा हूं। तो चलिए, ये जो प्रोग्राम है वो बेसिकली एक केस स्टडी के ऊपर है। वो केस स्टडी क्या है, एक यूज केस क्या है उसका। A cloth showroom has announced a festival discount on the total cost of the item purchase. Normally जैसे हम लोग आ, किसी भी फेस्टिवल पर कोई भी शॉपिंग करते हैं तो जितना भी अमाउंट हमारा होता है, जो भी बिल बनता है, उस पर हमको कुछ डिस्काउंट मिलता है कि भाई आपने इतने रुपए की अगर परचेजिंग की है तो उस पर इतना डिस्काउंट है। तो मैंने यहां पर क्या किया है कि एक प्रोग्राम में हम total cost as an input लेंगे और हमें वो अमाउंट डिस्प्ले कराना है जो कि कस्टमर को एक्चुअल में पे करना है। सो, हम अमाउंट लेंगे यूजर से कि आपने कितने की परचेजिंग की और on the basis of that amount हमने एक स्लैब्स बना रखे हैं। जैसे स्लैब्स क्या है, मैंने उसके लिए एक टेबल बना रखी है यहाँ पे कि अगर कोई 2000 तक की परचेजिंग करता है तो उसको 15% का डिस्काउंट मिलेगा। अगर कोई 2000 से लेके 5000 तक के बीच में अगर कोई भी शॉपिंग कर रहा है तो उसको 25% का डिस्काउंट होगा। तो यानी कि जो अमाउंट है ये अभी पे नहीं करना है। पे कौन सा करना होता है, जो डिस्काउंट के बाद होता है। एक चीज आपको समझनी है, हम इसमें डिस्काउंट कैलकुलेट करेंगे और डिस्काउंट को हमेशा माइनस किया जाता है। ऐसे ही मैं आगे चल के कोई एक प्रोग्राम और पढ़ाऊंगा किसी अगले वीडियो में, वहां पर कमीशन की बात करूंगा। कमीशन को हमेशा ऐड किया जाता है और डिस्काउंट को हमेशा हम माइनस करते हैं। तो ये स्लैब्स हैं, 2000 तक है तो 15, 2000 से लेके 5000 तक 25, 5000 से लेके 10000 तक है तो 35% और 10000 से ऊपर का अगर बिल है तो स्ट्रेट उसको 50% का डिस्काउंट मिलेगा। सो, आप ये जानते हैं कि सी में प्रोग्राम बनाना इज वेरी इजी। मैं थोड़ा सा आपको एक बेसिक आइडिया इसका देना चाहता हूं। सबसे पहले आप ये जानते भी हैं कि सबसे पहले हेडर फाइल इंक्लूड करेंगे। हमारे प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन मेन से शुरू होता है और ये आप अपनी हैबिट में लेके आइए कि सबसे पहले हमको वेरिएबल्स को डिक्लेयर करना है। हालांकि एक अप्रोच ये भी हो सकती है कि जब वेरिएबल की हमें जरूरत पड़े तभी हम वेरिएबल बनाएं, और अगर आपको थोड़ा सा एक्सपीरियंस हो गया कि इस प्रोग्राम के अंदर हमें कितने वेरिएबल्स की जरूरत होगी तो आप इनिशियल फेज में ही उनको डिक्लेयर कर सकते हैं। जैसे मैंने यहां पर तीन वेरिएबल बनाए, अमाउंट जो हम यूजर से लेंगे कि भाई आपने कितने की शॉपिंग की है, ये वो डिस्काउंट होगा जो मैं कैलकुलेट करूँगा on the basis of the amount only. और फाइनली जो हमको पे करना है which is the net amount. यहाँ पर मैंने जो डेटा टाइप है ना वो डबल लिया हुआ है। डबल क्यों ले रहे हैं? क्योंकि इसमें कहीं ना कहीं हम कैलकुलेशन करेंगे तो हो सकता है कि दशमलव टाइप की कोई वैल्यू हो, तो थोड़ा सा सेफ चलना चाहते हैं, तो यहाँ पर मैंने डबल ले लिया। बट देखिए इस पर नॉर्मली डबल क्यों ले रहे हैं, क्योंकि जो परसेंटेज होगी उसमें डिवाइड बाई हंड्रेड होता है, और जहाँ कहीं भी डिवीजन का इन्वॉल्वमेंट हो, हालाँकि मैं तो अभी एज ए स्ट्रेट वहाँ पे दशमलव का यूज करूँगा, डिवाइड बाई हंड्रेड नहीं करूँगा, बट फिर भी जहाँ कहीं भी डेसिमल वैल्यूज का इन्वॉल्वमेंट होता है वहाँ पर हम डबल या फ्लोट डेटा टाइप का यूज कर लेते हैं। हमने एक मैसेज प्रिंट कराना यूजर के सामने, एंटर योर अमाउंट। इसे देखकर कोई भी इंसान अपना अमाउंट डाल देगा, वो हम यहाँ पर ले लेंगे। यहाँ पे बस चेक लगाए, यही तो पढ़ाना है। इस प्रोग्राम का ऑब्जेक्टिव ये है कि आपको if else, operators, इनकी एक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। तो जैसे अगर आपकी शॉपिंग अमाउंट अगर 2000 तक है तो देखिए डिस्काउंट कैसे निकले, अमाउंट का 15%, परसेंटेज क्या होता है, प्रतिशत, तो डिवाइड बाई हंड्रेड ही तो हुआ। तो मैंने यहाँ पर क्या कर दिया, ये सारा डिवाइड बाई हंड्रेड न करके दो डिजिट से पहले दशमलव लगा दिया। इसका मतलब तो यही हुआ। ऐसे ही अगर 2000 से ज्यादा है और 5000 तक आपका अगर अमाउंट है तो उस पर 25%, और अगर 5000 से लेके 10000 तक है तो 0.35, और अगर इससे भी ऊपर है तो 50% होगा। इसमें इंपॉर्टेंट बात क्या है बताएँ कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ये भूल जाते हैं कि हमको जो नेट अमाउंट निकालना है वो बेसिकली अमाउंट में से उस डिस्काउंट को माइनस करना होता है, दैट्स इट. और फाइनली जो डिस्काउंटेड पेमेंट है वो हम यहाँ पर डिस्प्ले करा देंगे। नीचे मैंने इस प्रोग्राम को जावा में भी लिखा हुआ है, बट मैं आपको फिलहाल इस प्रोग्राम को सी में बताना चाहता हूँ। So how we do this, इस प्रोग्राम को आप स्टेप बाय स्टेप एक बार करिए। मैं ब्राउजर ओपन किया, मैं एक ऑनलाइन कंपाइलर यूज कर रहा हूँ, तो देयर इज वन वेबसाइट, क्या नाम है उसका, online G D B dot com. Simple, इसमें टॉप राइट में एक ऑप्शन आता है, यहाँ से आप अपनी लैंग्वेज ऑप्ट करें, कौन सी लैंग्वेज में आपको ये प्रोग्राम बनाना है। जैसे मैं सी में बनाना चाहता हूँ, यहाँ पर जो भी कुछ पहले से लिखा हुआ है सेलेक्ट करें और डिलीट कर दें। स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। सबसे पहले हमने एक हेडर फाइल इंक्लूड की। हमारे प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन मेन से शुरू होता है।
और इसके अंदर सबसे पहले हमें वेरिएबल्स बनाने पड़ेंगे, राइट। तो एक वेरिएबल हमने क्या बनाया, अमाउंट। उसके बाद डिस्काउंट की बात करें, शॉर्ट फॉर्म ले लेते हैं, D, D I S C ले लिया डिस्काउंट, और बाद में वो नेट पेमेंट के लिए एक वेरिएबल बना लिया। यहां पर चाहे तो आप एक कमेंट भी लिख सकते हैं। आपने लिखा इसको बेसिकली हम लोग वेरिएबल डिक्लेरेशन कहेंगे। यहां पर यूजर के सामने एक इंफॉर्मेशन डाल दी, please enter your shopping amount. यहां पे स्लैश एन लगा देता हूं, इससे कर्जर थोड़ा सा नीचे आएगा। अभी मैं इसे स्टेप बाय स्टेप और समझा दूंगा आपको, राइट। और यहां पर हमने वो इनपुट लिया। आप ध्यान रखना क्योंकि आपने डबल डेटा टाइप लिया है तो यहां पर एक फॉर्मेट स्पेसिफायर होगा which is L F. L F stands for what? Long float. हम यहां पर आए, आपने एम परसेंट लिया और यहां पर आपने उस अमाउंट को स्टोर करा लिया, पुट सेमी कॉलन हियर। इतना कुछ करने के बाद अब आपको बस कैलकुलेशन करनी है कि if amount is less than equal to 2000, यानी कि 2000 से कम कुछ भी है। हालांकि यहां पर एक चेक और लगाया जा सकता था कि एक रुपए से लेके 2000 रुपए तक, बट ये अज्यूम किया जाता है कि कोई पॉजिटिव में वैल्यू डालेगा। सो हम यहां पर आए, डिस्काउंट कैलकुलेट करना है, तो अमाउंट का कितने परसेंट था बताइए, 15%, राइट, 0.15 अमाउंट का, राइट। देन अब आपको दूसरी कंडीशन आनी तो एल्स इफ, ये मैं बार-बार बताऊंगा कि जब भी कभी एल्स इफ लगाते हैं तो एल्स और इफ के बीच में गैप देना होता है हमको। हम यहां पर आए और यहां पर अमाउंट ग्रेटर देन 2000, ये चीज बहुत इंटरेस्टिंग बताने वाला हूं कि देखिए लेस देन इक्वल टू, यहां पर 2000 ऑलरेडी इंक्लूड हो चुका है, तो यहां पर मैंने ग्रेटर देन का साइन लगाया है। ये गड़बड़ मत कर देना कि यहां पर भी इस 2000 को इंक्लूड कर लिया और यहां पर भी कर लिया, वो तो गलत हो जाएगा ना फिर। तो यहां पे ग्रेटर देन का साइन लगाना है। देन देखिए मुझसे, अ, अमाउंट में एक टाइपो हो गया है। हम यहां पर आए और amount less than equal to what, 5000, discount, और यहां पर वो टेबल आपको पता होनी चाहिए कि उसमें डिस्काउंट कितना था। इस पे था जैसे 2000 और 5000 के बीच की अगर बात करूं, 2000 टू 5000 तो 25% था, राइट। मैं यहां पर फिर से आया तो 0.25, देन एक एल्स if और लगाना पड़ेगा। अगर आपका जो अमाउंट है which is greater than five thousand और उसके साथ साथ अगर अमाउंट हमारा जो है, अगर वो टेन थाउज़ेंड तक है तो हम यहाँ पर आए discount is equal to amount into पाँच हज़ार और दस हज़ार के बीच में था तो कितना था? थर्टी फाइव परसेंट राइट अब यहाँ पर नीचे सिंपल एल्स भी लगा सकते हैं कि अगर वो टेन थाउज़ेंड देखिए यहाँ पे मुझे थाउज़ेंड हो गया है, एक ज़ीरो और लगा देते हैं राइट अब इसमें भी नहीं आ रहा तो ऑब्वियस है कि वो टेन थाउज़ेंड से ऊपर का ही होगा। देन यहाँ पर हमें उसको, ये टाइपो है, डिस्काउंट में यहाँ पर आए amount into zero point five zero that's it इतना कुछ करने के बाद अब आप नेट पेमेंट कैसे निकाले नेट में क्या करना होगा? अमाउंट में से आप इस डिस्काउंट को माइनस कर देना। दैट्स इट इतना कुछ करने के बाद जो पेबल अमाउंट होगा ना, वो आपको प्रिंट कराना है। तो यहाँ पर क्या लिखा? परसेंट एल एफ़ और आपने प्रिंट कराते वक्त किसे लिखा आपने? नेट पेमेंट को। दैट्स इट आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जितने ओपन करली ब्रेसेस होते हैं, उतने ही क्लोजिंग करली ब्रेसेस भी होने चाहिए। जैसे यहाँ पर ये एक है टॉकिंग अबाउट दिस वन ये एक है तो बॉटम में आपने देखा होगा उसका क्लोजिंग यानी कि हमेशा ये चीज़ें पेयर में होती हैं, हमेशा ये चीज़ें किसमें होंगी? पेयर में होंगी। तो एक बार मैं आपको इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करके दिखाना चाहता हूँ। मैंने इसे रन किया और देखिए एक एरर दे रहा है लाइन नंबर ट्वेल्व पर। बड़ा सरल है, लाइन नंबर ट्वेल्व पर आए और मुझे पता लग गया कि अमाउंट की जो स्पेलिंग थी वो मैंने गलत कर दी है। मैंने फिर से रन किया, please enter your shopping amount. मैं इसमें ये देखना चाहता हूँ कि क्या उसमें 50 परसेंट का डिस्काउंट आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो मैंने उसमें जानबूझकर ट्वेल्व थाउज़ेंड डाल दिया, right. What I have entered here twelve thousand. मैंने एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे देखना पड़ेगा, देखो पेबल अमाउंट इज कितना आ रहा है, देखिए, सॉरी ये ज़्यादा हो गया, एक लाख बीस हज़ार हो गया है मुझसे, बट यहाँ पे दशमलव के बाद आप देख रहे हैं सिक्स जीरो आ रही है, राइट। मैं नहीं चाहता कि इतनी आए, तो उसके लिए आप लोग क्या कर सकते हैं पता है, यहाँ पर आउटपुट में पॉइंट टू लगा दीजिए। इसमें आपने ये इंश्योर कर लिया कि दशमलव के बाद अब दो ही डिजिट होंगे। मैं एक बार फिर से रन करा रहा हूं, और आपके अगेन मैं सेम वैल्यू डालने जा रहा हूं, सी वो थोड़ा सा लेट आता है, ये ऑनलाइन कंपाइलर यूज कर रहा हूं मैं। So how many values I have given? Three values. मैंने तीन जीरोस दिए इसमें, मैंने एंटर प्रेस किया, going to show the answer. See payable amount is what? Six thousand, यानी कि फिफ्टी परसेंट हो गया ना। इस प्रोग्राम को एक बार आप लाइन बाय लाइन समझिए। हमारे प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन मेन से शुरू होता है। अब आपको इसे मैं स्टेप बाय स्टेप एक बार बताना चाहता हूं। See there are three variables, right? Amount, एक है डिस्काउंट और एक है नेट पेमेंट जो हमें देना है, पे करना होता है। ये तीन वेरिएबल बने, अमाउंट का, डिस्काउंट का और नेट का। अब यहां पर एक मैसेज आपको प्रिंट कराना है, please enter your this one. तो आपने अभी अभी कितना पेमेंट डाला था? ट्वेल्व थाउजेंड, तो मैंने यहां पर वो लिख लिया। उसके बाद चेक लगाया, क्या अमाउंट की वैल्यू दो हज़ार से छोटी है? बिल्कुल नहीं है, बारह हज़ार तो इससे बहुत बड़ा है। यहां पर आए, जब ये कंडीशन फॉल्स हुई तो इसमें ये नहीं जाएगा। एल्स if, क्या हमारी जो वैल्यू वो दो हज़ार और पांच हज़ार के बीच में नहीं है, विच इज व्हाट ट्वेल्व थाउजेंड ना, ना इसमें आ रहा है, तो फिर वो इस वाले केस में आएगा, एल्स वाले। और यहां पे आप देख रहे होंगे अमाउंट का फिफ्टी परसेंट, तो जस्ट आधा हो गया। तो यानी, यानी कि अरे भाई ये तो समझ में आ रहा होगा आप लोगों को, twelve thousand into zero point five zero, तो जस्ट आधा हो जाएगा वो। तो डिस्काउंट में हमारा कितना आ गया? सिक्स थाउजेंड। थोड़ा सा मैं आपको, अ, नीचे लेके आना चाहता हूं। सी मैं यहां पर, अ, let me, let me rub this one, right. अब एक वैल्यू हमारे पास है this one, which is what, amount में से डिस्काउंट को माइनस करना है, यानी कि बारह हजार में से हमने सिक्स थाउजेंड को माइनस कर दिया, तो कितना बचा होगा बताइए? नेट, नेट अमाउंट में कितना आ गया होगा बताइए? सिक्स थाउजेंड, क्योंकि बाय डिफॉल्ट डबल में डेसिमल के बाद सिक्स डिजिट होते हैं, सिक्स जीरोस होती हैं। आप उनको भी कन्फाइंड करना चाहते हैं, सीमित करना चाहते हैं, तो आप यहां पर क्या लगा दीजिए, पॉइंट टू। एल एफ का मतलब क्या होता है? लॉन्ग फ्लोट। आई होप ये बात अब आपको समझ में आ गई होगी। तो आप मुझे प्लीज कमेंट में ये जरूर बताना कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, इससे आपको क्या सीखने को मिला है। Thank you so much.